अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी रेसिपी है aamkilassi. ये बहुत ही डिलीशियस और अच्छी बनती है, बाज़ार से भी बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे रेसिपीज़ को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। Welcome to my channel. चलिए फिर हमारी aamkilassi यानी mangolassi बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने दो पके हुए आम लिया है, इसका छिलका निकाल कर इसकी गुठली भी निकाल दिया है और इस तरह से छोटे पीसेस में कट करके रख लेंगे। अब हम एक मिक्सी जार में आम के कट किए हुए पीसेस डालेंगे और इसी में हम डालेंगे चार से पाँच टेबल स्पून शक्कर। शक्कर आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। यहाँ मैंने पाँच टेबल स्पून शक्कर डाला है और दही एक कप डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे हाफ कप के आसपास। और इसी में हम डालेंगे पाँच से छः आइस क्यूब्स और इसी में डालेंगे दो टेबलस्पून मलाई डालेंगे यानी फ्रेश क्रीम। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और इसे इस तरह से ढक्कन लगाकर हम स्मूथ सा ग्राइंड कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा क्रीमी टेक्सचर में आया है और हमारी mangolassi बनकर बिल्कुल तैयार है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी है कितनी गाढ़ी और क्रीमी बनी है। आप इसे एक सर्विंग जार में निकाल सकते हैं। अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी इतनी थिक नहीं चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ सर्विंग जार में निकाल रही हूँ। आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही क्रीमी और थिक टेक्सचर है इसका। आप इस तरह से बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं और जब कभी भी सर्व करना हो तो आप इसे निकाल कर इस तरह से ग्लास में डाल लें और इसके ऊपर से हम डालेंगे बारीक कटे हुए आम के पीसेस यानी मैंगो चंक्स डालेंगे इस तरह से गार्निश करने के लिए। और इसी के ऊपर हम डालेंगे बारीक कटे हुए बादाम और बारीक कटा हुआ काजू को भी डाल लेंगे। अगर आपके पास काजू बादाम ना हो तो आपके पास जो भी है उसे आप डालकर गार्निश कर सकते हैं या फिर सिर्फ मैंगो चंक्स से ही गार्निश कर सकते हैं। देखिए दिख रहा है ना एकदम मार्केट जैसा। इसी तरह से आप घर पर बनाएं, कैसा बना है आप कमेंट कीजिए और हमारे रेसिपीज़ अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।